हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अक्टूबर मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में अक्टूबर मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अक्टूबर मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो चलिए Pisces आप लोगों के लिए देखें कि October 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि बहुत सारे चांसेस हैं कुछ टाइम से आप you know इस Relationship के लिए, Partner के लिए उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। अब देखिए रीज़न सब Pisces के लिए डिफर करेगा। ब्रॉडर लेवल के लिए अगर फोर ऑफ सोर्ड्स के ही कार्ड के हिसाब से हम देखें तो ये कार्ड कहता है कि कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग है, थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को एनालाइज करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। हालांकि Pisces आप लोग बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल होते हैं, लेकिन कभी-कभी सिचुएशंस ऐसी आती हैं ना, हमें लगता है कि बस अब और हमने अपने दिल की नहीं सुननी है, अब थोड़ा सा तो माइंड की भी सुननी पड़ेगी। एंड फिर से कहूँगी, देखिए जो चीज़ मेरे माइंड में आई मैंने कहा, रीज़न सबके लिए डिफर करेगा। और कहीं फोर ऑफ सोर्ड्स के नीचे क्लोज्ड ऑफ के कार्ड में लिखा हुआ है सॉरी क्लोज्ड। अब देखिए जब क्लोज्ड के साथ सॉरी आ जाता है ना, तो नॉर्मली पता है किस तरीके की एनर्जीज होती हैं, बस भाई सॉरी और पॉसिबल नहीं है। अब यहाँ पे और पॉसिबल नहीं है, आपकी तरफ से Partner के लिए कुछ भी हो सकता है भाई, और हम आपकी बात नहीं मान सकते हैं, sorry you know end it. या अगर कोई आर्ग्यूमेंट हो रही है, सॉरी मेरे को और आर्ग्यू ही नहीं करना है, इसको क्लोज कर दो, इसको बंद कर दो। या फिर you know आप और कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते हैं, सॉरी you know इससे ज़्यादा नहीं मुझसे एडजस्टमेंट होगा। अब फिर से जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, बट इस तरीके की you know broader level के लिए आपकी एनर्जी Pisces रह सकती हैं। लेकिन इसके बावजूद देखिए अक्टूबर मंथ में या फिर मिड अक्टूबर में आप Partner से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम मना कर देते हैं या फिर हम थोड़ा सा विड्रॉ कर लेते हैं, लेकिन अंदर से हमारे मन में फीलिंग्स होती हैं, प्यार होता है और हम उनसे बात करना चाहते हैं, हम उनसे कनेक्ट करना चाहते हैं। तो कहीं मिड अक्टूबर या अक्टूबर मंथ में आपकी तरफ से ऐसा रह सकता है जहाँ पे कुछ Pisces के लिए हो सकता है आप अपने Partner के साथ वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है डेट पे जाना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है सिंपली आप एक टुगेदरनेस चाह रहे हैं, ज़्यादा उनसे इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे वाई का कार्ड कहता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आप उनसे पूछें कि भाई क्यों ये सब चीज़ें हो रही हैं, और इन्हीं चीज़ों के ऊपर आप बहुत पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड से डिस्कशन उनके साथ करना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए जो भी हो, कहीं एंड अक्टूबर के लिए जस्टिस रिवर्स का कार्ड कहता है आपको ऐसे लग रहा है भाई चीज़ें फेयर नहीं हो रही हैं, कहीं किसी लेवल पे अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं, एक इनजस्टिस भी आप महसूस कर सकते हैं। और देखिए कहीं ये कार्ड लॉजिकली भी चीज़ों को डील करने की बात करता है और मैंने स्टार्टिंग में भी कहा आप थोड़ा सा अपने दिल की सुन सुन के थक गए हैं और कहीं अक्टूबर मंथ में या अक्टूबर स्टार्टिंग और एंड में आप थोड़ा सा लॉजिकली भी चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। हो सकता है कोई डिसीजन लेना है आप नहीं ले पा रहे हैं, कोई चॉइस लेनी है, आप लॉजिकली हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे तो कर रहे हैं, लेकिन फिर से मैं कहूँगी डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। और जैसे कि मैंने पहले बताया कि एक अनफेयर एनर्जीज, एक इनजस्टिस महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इसके लिए भी सब Pisces के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन डीपर लेवल के लिए हुकअप का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। जनरली Relationship में हुकअप का कार्ड एक casual you know physical intimacy किसी भी इंसान के साथ, अजनबी के साथ या जिनको हम इतनी अच्छी तरीके से नहीं जानते उसको रिप्रेजेंट करता है। बट देखिए इसके अलावा और भी मीनिंग है हुकअप के, जैसे किसी और के साथ casual you know interaction, not only मतलब नॉट ओनली नहीं बोलूँगी, कुछ के लिए हो सकता है कि फिजिकल इंटीमेसी सेक्स है और कैजुअल एक सेक्स है, कुछ के लिए हो सकता है कि कैजुअल इंटरैक्शन या फ्लर्टिंग या किसी भी और चीज़ में, it could be your work, it could be आपके Partner का वर्क है, उसमें इन्वॉल्व है। अब देखिए ये हुकअप किसी की भी तरफ से हो सकता है, आपकी तरफ से भी हो सकता है, आपके Partner की भी तरफ से हो सकता है। और अगर आपकी तरफ से हो रहा है तो आपको इस चीज़ का एहसास है ये गलत है, ये ठीक नहीं है। फिर से एक चीज़ क्लियर कर दूं, सबके लिए फिजिकल इंटीमेसी या सेक्सुअल हुकअप नहीं होगा, कुछ के लिए ये हो सकता है, इक्का दुक्का के लिए, या फिर से मैं कहूँगी कुछ के लिए, और कुछ के लिए हो सकता है सिंपली you know partner के अलावा दूसरे इंसान से ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। It could be for business work और you know flirting और कोई भी और रीज़न। तो अगेन आपकी तरफ से है तो आपको इस चीज़ का एहसास है कि भाई ये गलत है, मुझे नहीं करना चाहिए, Partner को जो मेरा टाइम चाहिए, एनर्जी चाहिए, अटेंशन चाहिए, वो मुझे देनी चाहिए। और अगर आपके Partner की तरफ से है तो तो जाहिर सी बात है कि आपको बुरा लगेगा ही लगेगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम अपनी गलती नहीं देख पाते, सामने वाले की तो नज़र आ ही जाती है। और आपके केस में क्या हो रहा है कि अगर आपकी तरफ से है तो भी आप इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहे हैं और Partner की तरफ से हो रहा है, यानी कि कुछ Pisces के Partner की ऐसी एनर्जीज़ हैं, तो ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा गलत लग रही है और आपको लग रहा है अगेन कि आपके साथ ठीक नहीं हो रहा है, किसी भी तरीके का इनजस्टिस है। अब Partner की एनर्जीज देखते हैं तो देखिए आपके Partner ना काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं और मैं ये भी कह सकती हूँ कि बहुत क्लिंगी हो रहे हैं चीज़ों को लेकर। एक जब बहुत इमोशनल होके लोग क्लिंगी हो जाते हैं ना, सेंटी हो जाते हैं, सेंसिटिव हो जाते हैं, छोटी-छोटी सी बातों को पकड़ते हैं या फिर छोटी-छोटी सी बातों को बड़ा बनाते हैं, वैसी एनर्जीज रह सकती हैं। अब स्टार्टिंग के लिए queen of cups and vibes के कार्ड कहते हैं कि उनको ना आपसे वाइब आ रही है। अब देखिए आपका भी हम हम अगर देखें तो स्टार्टिंग अक्टूबर एंड अक्टूबर आप बहुत अच्छा नहीं फील कर रहे हैं, कोई भी रीज़न हो सकता है, चाहे Partner की गलती हो, लेकिन आप अच्छा नहीं फील कर रहे हैं। और जैसे मैंने अभी कहा कि हमें अपनी गलती तो नज़र आती नहीं है, अब फिर से गलती किसी की भी हो सकती है, लेकिन Partner को आपसे कुछ वाइब आ रही है और उसको लेकर वो बहुत इमोशनल हो रहे हैं। हो सकता है कि स्टार्टिंग अक्टूबर में या कुछ टाइम से वो ओवर लविंग ओवर केयरिंग भी हो रहे हैं और छोटी-छोटी सी बातों को लेकर हर्ट भी हो रहे हैं, छोटी-छोटी सी बातों को लेकर सेंटी भी हो रहे हैं। और कहीं मिड अक्टूबर के लिए डेथ एंड ब्लॉक्ड के कार्ड्स कहते हैं कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग या तो आपके साथ चाह रहे हैं या फिर अपने साथी अकेले चाह रहे हैं। अब फिर से देखिए, जब Partner की या आपकी एनर्जीज में ये वाले कार्ड्स आते हैं तो इसका मतलब ये नहीं होता कि ऐसा हो रहा है, इसका मतलब होता है कि ऐसी उनकी एनर्जीज हैं। देखिए अगर ये चीज़ सोच में भी चल रही है तो भी कार्ड आ जाएगा और अगर उनके बिहेवियर में है तो भी कार्ड आ जाएगा, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ Pisces के Partner के बिहेवियर में ये एटीट्यूड हो सकता है, कुछ के एक्शंस में, कुछ की सोच में हो सकता है। और जो चीज़ हमारी सोच में होती है वो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी लैंग्वेज में तो आती ही है। तो कहीं देखिए ब्लॉक्ड का कार्ड कहता है कि वो शायद आपको थोड़ा सा ब्लॉक कर रहे हैं, या ये भी हो सकता है उनका मेंटल ब्लॉक, इमोशनल ब्लॉक किसी चीज़ के लिए है, इक्का दुक्का या कुछ Pisces के लिए भी हो सकता है आपके Partner ने आपको सोशल मीडिया पे ब्लॉक किया। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि you know again एक ब्लॉक वो महसूस कर रहे हैं, उतना आपसे वो भी इंटरैक्ट नहीं कर रहे हैं। अब देखिए मिड अक्टूबर में हमने देखा कि आप उनसे इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं, आप उनसे बात करना चाह रहे हैं और वो शायद you know थोड़ा सा एक राइट फ्रेम ऑफ माइंड में मैं कहूँगी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, पुरानी बातों को पकड़े हुए हैं, छोड़ना नहीं चाह रहे हैं, छोड़ नहीं पा रहे हैं, या फिर you know ये भी आपसे कह सकते हैं कि बस बहुत हो गया, मुझे ये Relationship एंड करना है। अब अगेन that doesn't मीन कि वो एंड कर रहे हैं, बट वो आपसे कह सकते हैं और इक्का दुक्का के लिए हो सकता है कि उनके बिहेवियर में भी है कि भाई मुझे एंड करना है और एक नई बिगनिंग करनी है। और कुछ Pisces के Partner के लिए भी हो सकता है जो भी इश्यूज आप दोनों के बीच में चल रहे हैं उनको एंड करके आपके साथ एक नई बिगनिंग करना शुरू कर, करना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए जो भी हो एंड अक्टूबर के लिए एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है बहुत हेल्पलेस महसूस कर रहे हैं, बहुत कंफ्यूज्ड हैं, समझ में नहीं आ रहा चीज़ों को कैसे डील करें, और उनको ऐसे लग रहा है कि भाई बहुत वो बंद गए हैं, बहुत रिस्ट्रिक्टेड फील कर रहे हैं, लिमिटेड फील कर रहे हैं। नीचे अनफिनिश्ड बिजनेस का कार्ड कहता है उनको ऐसे लगता है कि आपके और उनके बीच में बहुत सारी चीज़ें अधूरी हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो पूरी ही नहीं हुई, जिनको लेकर उन्हें क्लोजर ही नहीं मिला। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ क्या हो सकता है। जैसे होता है ना कि कोई बात हुई दो लोगों के बीच में, अब रिजॉल्व भी हो गई और कहीं क्लियर भी हो गई, आपकी तरफ से हो गई और Partner की तरफ से, क्योंकि अनफिनिश्ड बिजनेस का कार्ड Partner के लिए, तो Partner की तरफ से अगर नहीं हुई तो आपको लगा जी ख़त्म हो गई, हमने तो क्लियर कर लिया, लेकिन उनकी अगर माइंड से नहीं निकल पा रही है और हमने डेथ के कार्ड में देखा भी देखा भी कि वो पुरानी चीज़ों को नहीं let go कर पा रहे हैं, तो उनको लगता है कि नहीं अभी तो मैंने नहीं वो कहा जो मुझे कहना चाहिए था, या अभी तो ख़त्म नहीं हुई, because वो अपने माइंड से नहीं निकाल पा रहे हैं। तो ये मैंने सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दिया कि इस तरीके का एक अनफिनिश्ड बिजनेस वो महसूस कर रहे हैं या कोई भी और सिनेरियो रह सकता है। अगेन ये जनरल रीडिंग है, बट बहुत कंफ्यूज्ड महसूस कर रहे हैं, बहुत हेल्पलेस होपलेस महसूस कर रहे हैं। आप देखिए उनकी पर्सनल लाइफ में भी कोई ऐसी चीज़ हो सकती है जिसके लिए वो परेशान हो रहे हैं, उसका असर Relationship पे आ रहा है, या फिर ये Relationship भी एक रीज़न रह सकता है। अब देखिए आप दोनों की अगर हम एनर्जीज मैच करें, स्टार्टिंग में आप इतना एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे और आपके Partner इस चीज़ को लेकर बहुत इमोशनल हो रहे हैं, और कहीं मिड अक्टूबर के बाद से आप ले रहे हैं तो आपके Partner थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं। और देखिए नॉर्मली रिलेशनशिप्स में होता भी यही है। एंड अब देखते हैं कि अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अक्टूबर मंथ के लिए यहाँ पे कंट्रोलिंग का कार्ड है और ये कार्ड कहता है शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक काफ़ी कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं, या आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन आपके Partner की मिड अक्टूबर में या मिड अक्टूबर के बाद से ज़्यादा एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं out of the city, out of the country, या फिर आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं out of the city, out of the country. And कुछ Pisces और उनके Partner के लिए हो सकता है कि कहीं एक दूरी बना रहे हैं, एक डिस्टेंस बना रहे हैं, जो भी चीज़ें बॉदर कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, उनको छोड़कर कहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं। फिर से देखिए जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफरेंट सिनेरियोज रहेंगे। और अगर ट्रैवल नहीं कर रहे हैं तो हो सकता है विद इन द सिटी बहुत ज़्यादा आपका एक जगह से दूसरी जगह जाना आना हो रहा है। मिड अक्टूबर के लिए द मून का कार्ड कहता है फियर्स हैं, इनसिक्योरिटी है और कहीं you know confusion है, क्लैरिटी नहीं है, समझ में नहीं आ रहा चीज़ों को कैसे डील करें। अब देखिए मैं इतने हैवी हैवी वर्ड्स बोल रही हूँ, लेकिन ये मंथली रीडिंग है, कभी-कभी बहुत छोटी-छोटी सी बातों पे कन्फ्यूजन हो जाती है। तो you know कुछ Pisces और उनके Partner के लिए हो सकता है बहुत छोटी बातों पे कंफ्यूजन हो रही है, कुछ के लिए बड़ी बात भी हो सकती है। ये कंफ्यूजन के लिए सब Pisces और उनके Partner के बीच में डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन मून के नीचे थर्ड पार्टी का कार्ड कहता है कहीं थर्ड पार्टी या फिर third you know party energies responsible हैं। अब मैंने हमेशा अपने वीडियोस में बोला है third party is not necessarily romantic triangle, यानी कि आप किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या Partner किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। कुछ या इक्का दुक्का Pisces के लिए ये भी एक रीज़न रह सकता है। कुछ के लिए थर्ड पार्टी आपका कोई लव्ड वन हो सकता है, आपके Partner का कोई लव्ड वन हो सकता है जिनकी इंटरफेरेंस है, इन्वॉल्वमेंट है। कुछ के लिए आपका काम हो सकता है, आप अपने काम पे इतनी अटेंशन दे रहे हैं कि Relationship पे नहीं फोकस कर पा रहे हैं। कुछ के लिए Partner का काम वर्क हो सकता है, वो उस पर अपने वर्क पे, प्रोफेशनल फ्रंट पे इतना फोकस कर रहे हैं कि Relationship को नहीं प्रायोरिटाइज कर पा रहे हैं या नहीं फोकस कर पा रहे। और देखिए थर्ड पार्टी अगर हम लिटरली देखें तो रोमांटिक ट्रायंगल तो होता ही है, यानी कि आप Partner के अलावा किसी और को अटेंशन दे रहे हैं या you know attract हो रहे हैं या Partner की ऐसी एनर्जीज हैं। और आपके लिए देखिए हुकअप का भी कार्ड है, तो इसकी भी एक काफ़ी पॉसिबिलिटी रहती हुई दिख रही है, यानी कि रोमांटिक ट्रायंगल की। एंड देखिए एंड अक्टूबर के लिए king of cups and hang out के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं चीज़ें किसी लेवल पे रिजॉल्व हो रही हैं, जो भी हमने देखा बहुत सारा इश्यूज चल रहे हैं। हालांकि देखिए सरफेस लेवल के लिए ज़रूर चीज़ें रिजॉल्व हो जाएंगी, लेकिन आपके Partner फिर भी मन में चीज़ों को दबा के बैठे हुए हैं। कहीं you know अभी भी उनके लिए एक अनफिनिश्ड बिजनेस वाली एनर्जीज हैं कि भाई मन से नहीं निकली बात और अभी कहीं उनको क्लोजर नहीं मिला, ऐसी एनर्जीज महसूस कर सकते हैं। एंड आप भी कहीं एक अनफेयर एनर्जीज महसूस कर सकते हैं, लेकिन जो भी आप लोग इंडिविजुअल लेवल पे महसूस कर रहे हैं, सरफेस लेवल पे रिकन्सिलिएशन हो सकता है, अपना लव एक्सप्रेस कर रहे हैं, प्यार मोहब्बत वाली बातें हो सकती हैं। और कहीं डीपर लेवल के लिए आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को लग सकता है कि भाई you know सिर्फ Partner पे ही नहीं फोकस करना, Partner के अलावा और भी सर्कल बनाना है, सोशलाइज करना है, और भी लोगों से कनेक्ट करना है, अपना you know सारा ध्यान, या फिर मैं कहूँगी इस Relationship को ही सिर्फ लाइफ का सेंटर पॉइंट नहीं बनाना। ये Relationship है बट इसके साथ साथ और भी लोगों से फिर से मैं कहूँगी आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि भी कनेक्ट करना है, सोशलाइज करना है, या फिर आप कर रहे हैं। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।